दोस्तों नमस्कार, मैं हूं नीरज और आप देख रहे हैं grow my India YouTube channel. एक बार फिर उपस्थित हूं आपके समक्ष बकरी पालन की एक शानदार जानकारी के साथ। और दोस्त अभी मैं बेगूसराय की धरती से वीडियो बना रहा हूं। ग्रामीण परिवेश में यहाँ पर बकरी पालन हो रहा है, ब्लैक बंगाल बकरी की फार्मिंग हो रही है। और यहाँ के जो ऑनर हैं चंदन जी हैं, पाँच महीने पहले बकरी पालन की शुरुआत इन्होंने की थी और ऑलरेडी ये बिजनेस करते हैं, दो तीन बिजनेस करते हैं, फिर भी ये बकरी पालन के व्यवसाय में उतरे हैं। तो क्यों उतरे हैं, क्या यहाँ पर मैनेजमेंट इनका है? एक और बात मैं बताना चाह रहा हूँ कि आज जो मैं वीडियो बना रहा हूँ कंप्लीट मैनेजमेंट के ऊपर आधारित रहने वाली है कि अगर कोई ग्रामीण परिवेश में भी बकरी पालन कर रहे हैं तो क्या मैनेजमेंट होना चाहिए। कंप्लीट जानकारी आज के वीडियो में मिलने वाली है, तो बने रहिएगा हमारे साथ। तो चलिए शुरू करते हैं। और हमारे साथ चंदन जी है, स्वागत है सर हमारे यूट्यूब चैनल पर आपका।
आपका भी स्वागत है नीरज जी। सबसे पहले मैं आपको नए साल की मुबारकबाद देना चाहता हूँ।
ये जहाँ पर वीडियो बना रहा हूँ सर, बेगूसराय जिला है, गांव कौन सा है?
ये सिरैया कहलाता है गांव और जिला बेगूसराय है।
कब ये बकरी पालन के व्यवसाय में आप उतरे हैं?
आ, हम लगता है अगस्त रक्षाबंधन का दिन था 2023 का, उसी दिन हम बकरी हम खरीद के लाए थे, नौ बकरी से स्टार्ट किए थे।
अच्छा, नौ बकरी से आपने रक्षाबंधन के दिन से बकरी पालन की शुरुआत किया। आ, बकरी पालन करने से पहले आप क्या करते थे?
आ, हमारा है एक थोड़ा सा ट्रांसपोर्टिंग का काम है, जनरल इंश्योरेंस भी हम कर रहे हैं और एक मेडिकल शॉप भी है हमारा।
तो तीन तीन बिजनेस आपके पास चंदन जी है ही और ऑलरेडी आप काम कर ही रहे हैं, तो फिर बकरी पालन में आने की क्यों सोची आपने, क्या ज़रूरत पड़ गई आपको?
जी, ये आपका बहुत बढ़िया सवाल है। ऐसा है कि हमारा जहाँ हम खड़े हैं, हमारा प्रॉपर घर मुंगेर पड़ता है। हम मुंगेर से यहाँ आए हैं। हमारा भाई है फुफेरा, ये कृषि से जुड़ा हुआ था और कृषि में ही कुछ करना चाह रहा था, तो हमसे पूछा कि भैया कुछ हमको सजेस्ट कीजिए, तो फिर हम उसको इसके बारे में बताएं और उसको कुछ सहयोग भी दिए। हमारे देख रेख में और उसके देख रेख में ये फॉर्म चल रहा है।
चलिए अच्छी बात है। तो आपने बताया कि नौ बकरी से बकरी पालन की आपने शुरुआत करी थी, तो नौ बकरी को खरीदने में कितना पैसा खर्च हुआ था चंदन जी, और कहाँ से बकरी खरीदे थे?
आ, जी, ये आ, बकरी हम लखीसराय से खरीदे थे, एक फार्मर थे उनके यहाँ से। अब उनका कहना था कि हम वज़न के अनुसार बकरी देंगे और हमको लग रहा था कोई फार्मर से लेंगे तो बकरी हमको वैक्सीनेटेड मिलेगी और अच्छा भी रहेगा मेरे लिए। तो बकरी हमको लगता है कि थोड़ा महंगा ही पड़ा हमको, साढ़े तीन सौ रुपये के जी के हिसाब से। तो कोई बकरी आठ हज़ार की हुई तो कोई सात हज़ार की हुई, कोई छः हज़ार की हुई, इस तरीके से हम बकरी खरीदे थे।
तो नौ बकरी में कितना कॉस्ट गिरा आपको?
नौ बकरी में हमको लगता है सत्तर हज़ार के आसपास हम, सत्तर से बहत्तर हज़ार रुपया हम बकरी में, नौ बकरी में हमको लगा था।
तो अभी पाँच महीने हो गए हैं, आपके फार्म में बच्चे भी आने शुरू हो चुके हैं, तो फ़िलहाल जो संख्या है कितनी है मदर गोट और मेमने मिला करके?
हम तो गाभिन बकरी ही लाए थे। मेरे फॉर्म पे आने के बाद दो महीने के बाद बच्चा देना स्टार्ट हो गया सब। तो अभी मेमने की संख्या दस है और बकरी की संख्या भी दस है।
नौ लाए थे तो दस कैसे हो गया?
दस तीन बकरी हम और यहाँ हमारे मुंगेर से ही हम उसको खरीदे थे, कोई फार्मर थे उनके यहाँ से।
तो नौ तीन बारह हो गए हैं चंदन जी।
बारह बा, बारह बकरी, बाद में तीन बकरी हम खरीदे तो बारह बकरी थी।
तो बारह बकरी खरीदे थे और अभी आप बता रहे हैं कि दस मदर गोट आपके यहाँ या दस बकरी आपके, तो फिर दो कहाँ गई?
दो अभी दो तीन दिन पहले कुछ दुखद घटना है मेरे साथ कि दो बकरी हमारी मोर्टलिटी हुई है, कारण का कुछ पता नहीं चल पाया। और हम जैसे कि जो हमारे जिनके देख रेख में हम चल रहे हैं, जैसे हम बाबा से ऑनलाइन ट्रेनिंग लिए थे तो उनको बताए कि क्या सब दिक्कत आई थी, क्या सब कारण था अचानक से बकरी जो हमारी मोर्टलिटी हुई है। तो उनका कहना था कि आपने टीका नहीं लगवाया है E T plus T T का, और इंट्रोटॉक्सिमिया ही था जिसके कारण आपके साथ ये हादसा हुआ है।
तो चूँकि ट्रेनिंग बाबा से आप ऑनलाइन लिए हैं तो ट्रेनिंग के दौरान तो बाबा ने आपको ऑनलाइन बता ही गया होगा कि क्या लक्षण हो सकता है।
जी। जी, ये सब बताया गया था हमको। थोड़ा सा कहिए कि मेरा भी एक तरह से आ, मतलब हम कामों में फंस के नहीं इस चीज़ में विशेष ध्यान दे पाए और बाबा को हम बुला नहीं पाए। कब से हम प्रयास में थे कि बाबा को बुलाएंगे, आज उनको हम बोले भी हैं आने के लिए बाबा को, और अभी हम वैक्सीनेशन करवाएंगे।
हाँ, तो शुरू से लेकर के अभी तक पाँच महीने के दौरान कहाँ आपको लगा कि चूक हो गई है?
देखिए, चूक एक तो हमारा ब्रीडर को लेके चूक है, हम नौ बकरी तो ले आए, ब्रीडर नहीं लाए थे।
एक छोटा सा ब्रीडर मैं आपके फार्म में देख रहा हूँ।
हाँ, वो ब्रीडर जो हम लाए वो सोनपुर मेला से हम खरीद के लाए, जो कि सस्ता के चक्कर में जो है हम उसमें फंस गए हैं। ब्रीडर हमको लगा बड़ा है तो अब लेके आए तो लगा कि एक दो महीने में ये स्टार्ट हो जाएगा, और जब यहाँ लाए तो बाबा को भी जब उसको दिखाएं तो बाबा बोले कि, कि तो, तो चार से पाँच महीना का है, अभी इसको छः सात महीने और लगेगा, जिसके कारण अभी देसी जो यहाँ का लोकल ब्रीड है उससे अभी क्रॉस करवाना पड़ा।
जो भी बच्चे अभी आए हैं तो कुछ तो वहाँ के जो मीटिंग हुआ होगा उसके आए हैं, और फिलहाल जो हिट में आ रही है तो ये देसी बकरे से आप क्रॉस करवा रहे हैं।
ये ये कारण यही है कि हमारे पास अभी ब्रीडर नहीं है, तुरंत हीट में आया तुरंत ब्रीडर लाना भी संभव नहीं था, तो सारी बकरियां यहाँ क्रॉस हो गई है देसी से। और अभी सबसे पहला काम है हमारा कि ब्रीडर का सिलेक्शन करना। फॉर्म का हीरो वही है, और ब्रीडर अच्छा रहेगा तो बच्चे भी अच्छे आएंगे।
तभी बच्चे आएंगे, बच्चे अच्छे आएंगे तभी आपको मुनाफा भी ज़्यादा होगा।
जी जी बिल्कुल, अभी सबसे पहला फोकस मेरा ब्रीडर पे ही है।
आ, प्रबंधन काफ़ी ज़रूरी होता है।
जी।
बेहतर प्रबंधन रखेंगे किसी भी बिजनेस में तो आप मुनाफा की ओर अग्रसर होंगे, सफलता की ओर अग्रसर होंगे। मैनेजमेंट बढ़िया नहीं रहेगा तो फिर आप अवनति की ओर जाएंगे। तो आपने पाँच महीने के दौरान बहुत कुछ सीखा है। जो भाई हमारे शुरू करना चाहते हैं, चूँकि दो जनवरी को वीडियो ये बन रहा है, फरवरी के ला फरवरी के लास्ट लास्ट तक बहुत सारे किसान बंधु बकरी पालन के व्यवसाय में उतरेंगे, क्योंकि वो आदर्श मौसम होता है बकरी पालन शुरू करने के लिए। तो उनको क्या आप सलाह देना चाहते हैं कि किस तरह के मैनेजमेंट के साथ वो उतरेंगे?
देखिए, उनको हमारी शुभकामनाएं हैं और बकरी पालन बहुत अच्छा रोज़गार है और अगर आप इस रोज़गार में आना चाहते हैं तो सबसे पहले आप ट्रेनिंग लें, जो कि हम बाद में किए, जिसके कारण अभी मोर्टेलिटी भी हुआ।
अगर ये ट्रेनिंग पहले आप कर लेते तो बहुत सारे नुकसान से आप बच सकते थे।
कुछ बच्चे भी हमारे मोर्टेलिटी के शिकार हुए हैं। अगर ये सब हम पहले से किए हुए रहते। और सबसे ट्रेनिंग लीजिए और फॉर्म में कम पैसा लगाइए, ब्रीड में पैसा लगाइए और ब्रीडर ब्रीडर एक अच्छी नस्ल का आप रखें। उस समय से आप जब ट्रेनिंग लेके ब्रीडर अच्छा लेके जब इस काम को स्टार्ट कीजिएगा तो भगवान के दया से बहुत आगे जाइएगा।
यहाँ पर मैं देख रहा हूँ कि एक दो बकरी बरबरी नस्ल की भी है, क्रॉस ही है लेकिन बरबरी नस्ल की है और बाकी सब ब्लैक बंगाल बकरी है, तो इसकी क्या वजह है?
आ, हम तो उस समय पहचानते भी नहीं थे बड़बड़ी को, लेकिन बकरी हमको देखने में अच्छी लगी। फॉर्म वाले का कहना था आपको जो पसंद है ले जाइए, तो हम तीन बड़बड़ी नस्ल का लेके आए थे, जिसमें से कि एक तो हमारा इधर दो दिन पहले मोर्टेलिटी हो गया और बाद बाकी सारी ब्लैक बंगाल की बकरी है।
तो ब्लैक बंगाल की फार्मिंग करने का क्या उद्देश्य है, क्यों इसको रखे हैं आप?
हमारी नेटिव ब्रीड है और इसी से हम शुरुआत किए हैं। इसका मेन यही है कि बच्चे देने की क्षमता और साल में दो बार बच्चे देती है, दो से तीन बच्चे देती है। हमारा यही है मेन फोकस इसको करने का और इसको हम बचपन से देख रहे हैं इस ब्रीड को, और दूसरे ब्रीड के बारे में हमको नॉलेज नहीं है।
तो आपने बताया कि क्रॉस ब्रीड की फार्मिंग करना चाह रहे हैं, बड़े नस्ल का बड़े कद का बकरा लेंगे, बड़े नस्ल का बकरा लेंगे तो उससे मीटिंग करवाएंगे तो अच्छे बच्चे आएंगे, ये भी आपका उद्देश्य है।
जी जी, मेन हमारा वही उद्देश्य है, क्रॉस संकर नस्ल पे काम करे, क्रॉस ब्रीड पे काम करे और लोगों को भी हम यही सजेशन देंगे।
गांव में यहाँ पर बकरी पालन कर रहे हैं आप, तो शुरुआती दौर में क्या मैनेजमेंट करना चाहिए आपने तो बता दिया। आ, भोजन प्रबंधन और आवास प्रबंधन कैसा होना चाहिए?
देखिए, आवास प्रबंधन जैसे हमारा फॉर्म बन गया है और फॉर्म में धीरे धीरे ये लोग अब फॉर्म में शिफ्ट करेंगे। आवास का तो हमारा चलिए कंप्लीट हो गया और भोजन प्रबंधन में हमारे पास घास अभी जय लगाए हुए हैं, घास पड़ता है, थोड़ा सा गेहूं का भूसा हमारे तरफ दलहनी भूसा अभी अवेलेबल नहीं है। मार्च का महीना जब आएगा तो उस जी उस समय हम स्टॉक करेंगे, कुछ सस्ता भी होगा।
फिर स्टॉक करेंगे,
और थोड़ा सा अनाज की मात्रा इन लोगों को, हम हमारे पास जितने जानवर हैं लगभग बीस से पच्चीस की संख्या है, तभी हम लगभग एक किलो के आसपास अनाज जिसमें जिसमें कि मक्का रहता है, गेहूं का घट्ठा रहता है, दोनों का मिला हुआ ये हम देते हैं।
देते हैं। तो इन लोगों को स्टॉल फीड पर रखते हैं या तो फिर चराई पर रखते हैं या तो फिर सेमी स्टॉल फीड पर रखते हैं?
अभी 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 तो मानिए तो अभी तो स्टॉल फीड पे है, लेकिन जैसे मार्च उर्च का महीना आएगा जी जी, तो उस समय से थोड़ा सा सेमी स्टॉल फीड पे आ जाएगा।
गेहूं कट जाएगा, यहाँ भी खिलाएंगे और वहाँ भी खिलाएंगे।
जी जी बिल्कुल।
तो अभी तो आप बता आपने बताया कि प्रचुर मात्रा में हरा चारा दे रहे हैं, एक किलो मात्र आप अनाज की मात्रा देते हैं इन सारे मिला करके, तो खर्च कितना गिर रहा है आपको?
खर्च अगर हम मानते हैं तो देखिए, भूसा भी हमारा खुद का ही है, गेहूँ और घास भी खुद का ही है, अनाज भी जो दे रहे हैं तो हम मान रहे हैं कि चार से पाँच रुपया पर बकरी हमको खर्च गिर
गिर रहा है। बकरी सुरक्षित रहे इसके लिए तो ट्रेनिंग में आपको बताया गया कि क्या करना चाहिए, तो कुछ लागू करते हैं?
बिल्कुल।
क्या कुछ लागू करते हैं?
जैसे जैसे बाबा के देख रेख में हम डीवार्मिंग वगैरह खुद से इसका किए हुए हैं, जो समय सीमा बताए हुए हैं उसमें हम डीवार्मिंग किए हुए हैं। और कैसे रख रखाव होना चाहिए, अभी अभी तो बकरियां यहाँ घर पे ही हैं, सारे को कैसे पैक करना है, फिर उसके लिए हम इसका मेमनी से जो आ, मतलब शाम जैसे होता है बकरी पैक हो जाती है तो इसका मेमनी से आग में जाल डाल के और मेमनी से इसका धुआं करते हैं, जिसके कारण उसका जो आवास है वो गर्म रहता है।
तो हमारे साथ बाबा भी आए हुए हैं, तो उनसे मुलाकात हमारे दर्शकों को करवाइए।
जी जी बिल्कुल, सबसे पहले हम उनके देख रेख में हैं और उनका ही आशीर्वाद है जो थोड़ा सा हमारा अभी सब कुछ सही हुआ शेड्यूल में आ रहा है और धीरे धीरे और आगे जाएंगे। ज़रूर ज़रूर बाबा को बुलाइए।
बाबा स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर आपका।
आपका भी सर बेगूसराय के धरती पे बहुत बहुत स्वागत है।
तो काफ़ी बारीक अवलोकन किया आपने इनके फार्म का, तो क्या कुछ नज़र आ रहा है? कुछ तो गलतियां इनसे हुई है।
हाँ, गलती हुई है, इन्होंने स्वीकारा है, गलती ही गलती है, तो अब उसको सुधारने का इनको पूरा अवसर मिला है, गाइडलाइन मिल गया है, तो सुधार होगा, अवश्य होगा। अभी हुआ ही कितना दिन, कहते हैं कि पाँच ही पाँच दिन यानी इनको हुआ है बकरी पालन में आए हुए, यानी पाँच महीना।
आए हुए।
तो अभी तो स्टार्टअप है, आगे बहुत जल्दी चेत चुके हैं ये। और वैक्सीनेशन के बारे में जानकारी इनको आज प्रैक्टिकल के तौर पे मैं दे ही रहा हूँ, और डिवार्मिंग करना ये जान ही रहे हैं, मेडिकल लाइन से ये जुड़े हुए हैं, दवा की कोई कमी नहीं होगी। सिर्फ मैनेजमेंट और ब्रीड सिलेक्शन, ये दो चीज़ रह गया है, वो जो है समय के अनुकूल ये अब तब्दील करेंगे, क्योंकि जब तक हम कुछ खोते नहीं है तब तक हमें पाने का उम्मीद भी नहीं होता, सीखते भी नहीं है।
थोड़ा सा मैनेजमेंट जो यहाँ पर है और सीखते भी नहीं,
तो जब ठोकर लगती है तभी इंसान गिरने से सचेत होकर चलता है। ये पुरानी कहावत भी है और सिद्ध भी यही होता है। पाँच दस बच्चे की मोर्टलिटी हुई, दो बकरी की मोर्टलिटी हो गई, पाँच महीने में ही बहुत बड़ा नुकसान हुआ है।
तो कहीं ना कहीं मैनेजमेंट तो कम है, लेकिन एक चीज़ यहाँ पर अच्छा लगा कि जो भोजन का प्रबंधन है काफ़ी बेहतर है इनका। काफ़ी कम खर्च में बकरियों को ये पाल लेते हैं, बहुत ज़्यादा खर्च नहीं करते हैं, क्योंकि गांव है यहाँ पर, गांव में बकरी पालन हो रहा है, खेत तो है ही इनके पास, तो हरा चारा प्रचुर मात्रा में खेतों में लगाए हुए हैं, जई प्रचुर मात्रा में दे रहे हैं, थोड़ा बहुत अनाज की मात्रा भी देते हैं और भूसा इनका घर का ही है, तो मिला जुला कर बहुत कम खर्च में ये बकरी पालन कर रहे हैं।
कम खर्च में है, लेकिन इनको जो है थोड़ा सा इस सर्दी के सीज़न में जो हमारा कथना अनुकूल जो बजट होता है, थोड़ा सा उसमें इम्प्रूवमेंट करना है, बढ़ावा करना है। जहाँ पे अनाज एक किलो दे रहे हैं वहाँ पे इनको अनाज दो किलो देना है, ज़्यादा नहीं, एक महीना और। एक महीना के बाद वो माइनस कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। अभी का खाया हुआ बाद में रिकवर कर ले, क्योंकि सर्दी जो है, ठंड खास करके बकरियों को तभी लगेगी जब उनके अंदर इम्यूनिटी पावर की कमी होगी।
एक और चीज़ मैं यहाँ पर गलती देखा है सर का, अ, अभी आ रहे थे तो जैसे मैं इनके गांव में प्रवेश किया तो इनके यहाँ का जो जो यहाँ पर देख रेख करते हैं वो जई लेकर आ रहे थे, पटक दिए और बकरियाँ खाना शुरू कर दी। तो ये सही है या गलत है?
नहीं, इस सर्दी के सीज़न में वो तो बिल्कुल गलत है, खास करके बरसात में और सर्दी में इस पे ध्यान ध्यान रखना होगा कि जो आज हम घास लाए हैं उसको कल खिलाएं, जो कल लाए हैं उसको परसों खिलाएं।
यानी अतिरिक्त नमी वहाँ से निकलने दें
हाँ, निकल जाए उसके बाद खिलाएं, ताकि कोई सर्दी जुकाम या लूज मौसम का चांस नहीं रहेगा।
तो बकरियों को कोई दिक्कत ना हो। तो चंदन जी ये बताइए कि एकदम बिल्कुल ताज़ा घास खिला दे रहे हैं तो कुछ परेशानी आ रही है बकरियों में?
हाँ, परेशानी अभी कुछ बकरियों के नाक से पानी चल रहा है, कुछ बच्चों को भी देख रहे हैं कि ढांसने की परेशानी हो रही है।
तो परेशानी की जड़ वही है।
जी बाबा अभी जैसे बताए कि आप उसको नमी युक्त घास दे रहे हैं, इस कारण से ऐसा हो रहा है, और कुछ मेडिसिन भी बताए हैं ऐसे तो वो चलाएंगे। और घास को भी हम कोशिश करेंगे कि एक दिन पहले ला के रखें, दूसरे दिन उसको दें।
तो बाबा ठंडी का मौसम है, अभी पीक पर है ठंडी, तो ठंडी के मौसम में जो भाई हमारे बकरी पालन ऑलरेडी कर रहे हैं उनको क्या आप मैसेज देना चाहते हैं?
मैसेज हमारा यही रहेगा, पहले भी आप लोग के द्वारा उनको गाइडलाइन मिला ही है और फिर मैं दोहराना चाहता हूँ कि हमारी बकरी बीमार ना पड़े, सर्दी का शिकार ना हो, उससे पहले हम उसका डाइट प्लान में थोड़ा सा बढ़ोतरी कर दें, उनका मेंटेनेंस रख रखाव का हो या भोजन का हो, उस पर विशेष ध्यान दें ताकि ये नौबत ना आए कि हमारी बकरियां बीमार पड़े। यही बात बीमारी की, तो उसके लिए डिवार्मिंग आपको हर मौसम के चेंजिंग में मैं पहले कहता हूँ, चार मौसम चार प्रकार का डिवार्मिंग चार बार साल में ज़रूर करें। तो जहाँ चार यार मिल जाए वहाँ रात गुजर जाए, तो ये चार यार को याद रखिए, ठीक है ना, बाकी सब काम हो जाएगा।
अब फरवरी आने वाला है सर, आप भी जानते हैं कि बकरी पालन शुरू करने के लिए सबसे आदर्श मौसम है। तो जो लोग फरवरी के लास्ट तक बकरी पालन के व्यवसाय में उतरना चाहते हैं, कमर्शियल Goat Farming में उतरना चाहते हैं, उनको क्या सलाह देना चाहते हैं?
उनको सलाह मेरा रहेगा, पहले बूझे फिर बझे, पहले ट्रेनिंग पाले कहीं से, जो उनको अच्छा ट्रेनर लगते हैं भारत भर में, वहाँ पे पहले वो इसके बारे में ए बी सी डी पूरा जान लें, कि इसमें क्या परेशानी है, कैसे रखना है, क्या मैनेजमेंट है, क्या खर्च है।
किस
ऐसा ना हो कि पहले वो बच जाए, शेड पाँच दस लाख का बना ले, बकरी कम पूंजी में खरीद ले और ब्रीडर जो है लेने में उनको हिम्मत ना हो तो फिर जो है एक साल पीछे इंतज़ार करते रहे।
जैसा कि चंदन जी की है।
चंदन जी के साथ ऐसा हुआ है।
जी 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 बिल्कुल।
तो गलती किए हैं, गलती हुई है आपसे, ये तो मानते हैं चंदन जी।
जी बिल्कुल। हम पहले स्टार्ट किए, फॉर्म बना लिए, फॉर्म बनाने के बाद फिर हम बकरी लाएँ तो थोड़ा सा यहाँ हम पीछे हो गए।
अगर वही ट्रेनिंग अगर यानी प्रशिक्षण अगर आप ले लेते तो कम से कम आपका दो से तीन लाख रुपया बच जाता।
जी बिल्कुल, और अभी हम बहुत अच्छे से, मेरे पास संख्या भी ज़्यादा होती और अच्छे नस्ल का ब्रीडर भी होता। जो सब कमी मेन है कि सारा फोकस हमारा फॉर्म पे चला गया, जिसके कारण हम पीछे हो गए।
आज लग रहा है ना कि हमसे गलती हुई है और अपनी गलतियों से आपने अभी सीखना भी शुरू कर दिया है।
बिल्कुल। गलती करता है तभी तो आदमी कुछ आगे सीख पाता है, और सीखे हैं हम। और लोगों को भी हम बोलेंगे कि आप जो भी कर रहे हैं पहले ट्रेनिंग लीजिए, उसके बाद ब्रीड सिलेक्शन, उसके बाद आप फॉर्म, तीसरा नंबर पे आप फॉर्म में जाइए।
बहुत बहुत धन्यवाद चंदन जी।
जी बिल्कुल बिल्कुल, आपका भी धन्यवाद।
बाबा बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
धन्यवाद नीरज जी, इस बात को लोगों तक पहुंचाने के लिए और लोगों को जागरूक करने के लिए।
तो दोस्तों आपने सुना दोनों लोग की बातों को। तो मैनेजमेंट काफ़ी ज़रूरी होता है, बेहतर प्रबंधन अगर आपका रहेगा तो आप सफल होंगे, अन्यथा फिर मुंह के खानी पड़ेगी। जैसा कि चंदन जी के साथ हुआ है, बहुत सारी गलतियां शुरुआत में ही इन्होंने कर डाली और खमियाजा इनको भुगतना भी पड़ा, दो तीन लाख रुपया एक्स्ट्रा इनको खर्च करना पड़ गया। तो इस तरह की गलती आप ना करें, इसलिए मैं आज वीडियो बना रहा हूं। तो इस तरह का और भी अपडेट जारी रहेंगे दोस्तों, बने रहिएगा Grow My India YouTube channel के साथ। तब तक ख्याल रखिए अपना, धन्यवाद।